Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। तो कल संडे था, संडे के आप लोगों ने छुट्टी मना ली है, तो वापस आप लोग जुड़ जाइए, ठीक है। तो आज हम लोग क्वेश्चंस करने वाले हैं animal kingdom यानी जंतु जगत के, जो कि बहुत बहुत आप लोगों का इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे हो ही नहीं सकता कि एग्जाम में क्वेश्चन ना पूछा जाए और बहुत कंफ्यूजिंग होता है, तो बहुत आसान भाषा में हम लोग इसको पूरा समझ लेंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं। और आज शाम को चार बजे मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा Down syndrome and Turner syndrome, जो कि आप लोगों को पता है बहुत बहुत क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो क्या होता है डाउन सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम, शाम को चार बजे हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। गुड मॉर्निंग दोस्तों, गुड मॉर्निंग। चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, क्या बोला जा रहा है? तोता डैश जगत के अंतर्गत शामिल है। तोता यानी पैरट को आप लोग कौन से किंगडम यानी जगत में रखेंगे? देखिए दोस्तों समझिए, किंगडम यानी जगत होता क्या है। आप लोगों को पता है इस पृथ्वी में बहुत प्रकार के जीव पाए जाते हैं, तो उनके जीवों को उनकी विशेषताओं के आधार पर अलग-अलग ग्रुप यानी अलग-अलग दोस्तों समूह में रखा गया है। इसे ही क्या नाम दिया गया है? किंगडम, जिसे आप लोग हिंदी में जगत बोलते हैं। तो ये जो क्लासिफिकेशन किया गया हर मतलब अलग-अलग साइंटिस्ट के द्वारा किया गया था, तो जो सबसे इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन था, जो सबसे अच्छा भी माना जाता है, ये क्लासिफिकेशन किया गया था दोस्तों आर एच विटेकर साहब के द्वारा। इन्होंने जितने भी जीव थे इनको पांच जगत में बांटा था, है ना। कौन कौन सा? मोनेरा, ठीक है, एक तो मोनेरा था, एक प्रोटिस्टा था, एक प्लांटाई था, एक फंजाई था, एक एनिमेलिया यानी जंतु जगत। तो एनिमेलिया किंगडम में किसको रखा गया? ऐसे जीव जिनमें यूकैरियोटिक सेल पाई जाती है, क्योंकि दोस्तों अगर कोई जीव है उसमें कोशिका तो पाएगी, मिलेगी मिलेगी। तो अगर किसी जीव में यूकैरियोटिक कोशिका पाई जाती है, अगर कोई जीव बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, यानी अगर कोई बहुकोशिकीय जीव है, अगर किसी जीव की कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, तो इन सभी को एनिमेलिया किंगडम यानी जंतु जगत में रखेंगे। तो जो पैरट होता है ना, उसमें भी यही होता है, ये बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, इसमें पाई जाने वाली कोशिका का प्रकार यूकैरियोटिक है, इसमें कोशिका भित्ति नहीं होती, इसी वजह से हम लोग इसको कौन से किंगडम में रख रहे हैं? एनिमेलिया किंगडम यानी जंतु जगत में रख रहे हैं। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। बताइए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दोस्तों, बताओ। आप लोगों से बोला जा रहा है झींगे और तितलियां डैश की उपस्थिति के कारण एक ही संघ के सदस्य हैं।
अब ये संघ क्या होता है, जगत तो आप लोगों को समझ में आ गया। अब जैसे मैं आप लोगों को बोलूं कि जो animal kingdom है या एनिमेलिया किंगडम है, जिसे आप लोग हिंदी में जंतु जगत बोल रहे हैं, इसके अंदर कितने जीव आते हैं यार, बहुत सारे आते हैं। जैसे पैरेट भी इसमें आता है, हम भी इसी में आते हैं, क्योंकि हमारे में भी दोस्तों वही यूकैरियोटिक सेल, बहुत सारी कोशिका, कोशिका भित्ति नहीं पाए जाना, ठीक है, तो हम भी एनिमल के अंदर ही आएंगे। अगर बात करें शेर, शेर भी इसके अंदर आएगा। तो एनिमल्स भी बहुत प्रकार के होते हैं, तो इन एनिमल्स को भी इनकी विशेषताओं के आधार पर हम लोगों ने अलग अलग फाइलम यानी अलग अलग संघ में रखा। टोटल नौ संघ में इनको बांटा गया। तो इनमें से एक संघ है जिसका नाम है ऑर्थोपोडा। इस ऑर्थोपोडा संघ में कौन से एनिमल्स को रखा गया है? ऐसे एनिमल्स जिनके पैर जुड़े हुए होते हैं, उसको आप लोगों ने कौन से जगत में रखा? ऑर्थोपोडा जगत में रखा। तो आप लोगों से क्वेश्चन में क्या पूछा गया था? झींगे और तितलियां। दोस्तों अगर तितली को आप लोग उल्टा करके देखोगे ना, इसका ये पैर ये पैर जुड़ा होता है, ये पैर ये पैर जुड़ा हुआ था, ये पैर ये पैर जुड़ा हुआ होता है। तो जिन भी एनिमल्स के पैर जुड़े हुए होते हैं उसको आप लोग कौन से फाइलम यानी कौन से संघ में रखते हो? आप लोग ऑर्थोपोडा संघ में रखते हो। अब दोस्तों मेरा एक क्वेश्चन है, क्या हमारे भी पैर जुड़े हुए हैं क्या? बिल्कुल यार, हमारे पैर भी तो जुड़े हुए हैं। जैसे एक पैर आप लोगों का ये रहा, एक पैर ये रहा, कहीं ना कहीं ये दोनों आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड होंगे नहीं होंगे। तो क्वेश्चन ये आता है क्या ह्यूमंस को भी आप लोग इस ऑर्थोपोडा संघ में रखोगे क्या? नहीं दोस्तों, देखिए समझिए मेरी बात को। मैं आप लोगों को बताऊं कि जो टोटल नौ संघ है जंतु जगत के अंदर, सबकी कोई ना कोई विशेषता है। जैसे पोरीफेरा संघ में जो एनिमल्स आएंगे उनकी विशेषता क्या होती है, इनकी बॉडी पर पोर्स यानी छेद पाए जाते हैं। सिलेंट्रेटा फाइलम के जो एनिमल्स होते हैं इनकी विशेषता क्या होती है, इन ये एनिमल्स कैल्शियम कार्बोनेट सिक्रेट करते हैं अपनी बॉडी से। प्लेटी हेलमिन्थेस संघ के अंदर जो एनिमल्स आते हैं उनकी विशेषता क्या होती है, इनका स्ट्रक्चर प्लेट की जैसे बिल्कुल फ्लैट होता है ना, समझ में आ गया। वैसे ही एनेलिडा संघ के अंदर जो एनिमल्स आते हैं उनकी बॉडी क्या होती है, सेगमेंटेड होती है, खंडित होती है। तो ये तो मैंने आप लोगों को जनरल कैरेक्टरिस्टिक बताई, बट एक्चुअली में इन नौ संघ में बहुत डिफरेंस होते हैं। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं, पोरीफेरा संघ के जो एनिमल्स होते हैं उनमें बहुत सारी कोशिकाएं तो पाई जाती है, बट वो कोशिका जुड़ के टिश्यू नहीं बनाती, उत्तक नहीं बनाती। किसी में दोस्तों आपको उत्तक मिलेंगे, किसी में उत्तक जुड़ के अंग बना लेंगे ना, तो और भी डिफरेंस होता है। केवल एक छोटा सा डिफरेंस के तहत आप लोग ये नहीं बोल सकते कि भैया ये ऑर्थोपोडा में आएगा ये इसमें आएगा ना, ये है मेन डिफरेंस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ। निमित साहू जी बोल रहे हैं फास्ट करो दूसरी क्लास है। तो निमित साहू जी अगर फास्ट करना है किसी दूसरे टीचर के पास जा सकते हो या क्लास छोड़ सकते हो, बाद में देख लेना है ना। मेरा तो जो पर्पज है पूरा आप लोगों को समझाना, वो तो समझाना ही होगा, ठीक है। आ जाओ, किस वर्ग में जानवरों की संख्या सबसे अधिक है? ऐसा कौन सा आ, आप लोग के पास में क्लास है जिसमें जंतुओं की संख्या, जिसमें जंतुओं की संख्या सबसे अधिक है? अब आप लोग ध्यान से समझिए, जितने भी जंतु होते हैं उसको आप लोग उसके विशेषताओं के आधार पर अलग अलग संघ में रख देते हो।
जैसे मैं आप लोगों से एक छोटी सी बात करूं, ऑर्थोपोडा संघ में आप लोग कौन से जंतु को रखोगे जिनके पैर जुड़े हुए हैं। अब पैर तो यार बहुत सारे के जुड़े हुए हैं, जैसे तितली है उसके भी पैर जुड़े हुए हैं, चींटी है उसके भी पैर जुड़े हुए हैं, केकड़ा है उसके भी पैर जुड़े हुए हैं, तो सबको ऑर्थोपोडा संघ में रख देंगे। लेकिन केकड़े में और चींटी में कुछ ना कुछ तो डिफरेंस होगा ना। तो जो संघ होता है ना, इसको आगे हम लोग किस में विभाजित करते हैं, क्लास यानी वर्ग में विभाजित करते हैं। तो जैसे अगर हम लोग बात करें, एक संघ था कॉर्डेटा। इस कॉर्डेटा संघ की क्या खास बात होती है, इसमें ऐसे एनिमल्स को रखा जाता है जिनमें रीढ़ की हड्डी यानी वर्टिब्रल कॉलम पाया जाता है। तो जैसे हम हमारे में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है तो हमारे हमको कौन से संघ में रखेंगे, कॉर्डेटा संघ में। हाथी में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है बिल्कुल, तो हाथी को कौन से संघ में रखेंगे, कॉर्डेटा संघ में रखेंगे। लेकिन क्या हमारे में हाथी में कुछ डिफरेंस नहीं है क्या, है ना। तो कुल मिला के बात है, कॉर्डेटा संघ को भी आगे अलग अलग क्लास यानी अलग अलग वर्ग में विभाजित करते हैं। जैसे पाइसेज क्लास, इसमें सारी मछली आ जाएगी। एम्फीबियन उभयचरी जिसको हिंदी में उभयचर बोल सकते हो, इसमें ऐसे एनिमल्स को रखेंगे, ऐसे कॉर्डेटा फाइलम वाले एनिमल्स को रखेंगे जो लैंड पे भी रह सके और जो पानी में भी रह सके, ठीक है। तो ये कुछ पांच क्लास है किसकी, कॉर्डेटा संघ की। सिमिलरली दोस्तों ऑर्थो तो अलग अलग क्लास होगी, बिल्कुल होगी। जैसे मैं आप लोगों को बात करूं ऐसे ऑर्थोपोडा फाइलम के एनिमल जिनमें तीन जोड़ी पैर पाई जाती है, उसको कौन सी क्लास में रखते हो, इंसेक्टा क्लास या इंसेक्ट क्लास, हिंदी में आप लोग बोल सकते हो उसको कीट वर्ग। दोस्तों जो ग्रास ऊपर होगा टिड्डा, वो भी इसी में आएगा, क्योंकि उल्टा करके देख लेना, इसमें भी तीन जोड़ी पैर मिलेगी। कॉकरोच भी दोस्तों इसमें आएगा, चींटी भी इसमें आएगी, तितली भी इसमें आएगी। समझ में आ गया। बात करते हैं दोस्तों ऐसे ऑर्थोपोडा फाइलम के एनिमल जिनमें चार जोड़ी पैर यानी कुल पैरों की संख्या आठ होती है ना, उसको कौन से संघ में रखते हैं, उसको एरेक्निडा संघ में रखते हैं। तो जो स्पाइडर मकड़ी होगी वो भी इसमें आएगी, क्योंकि उसमें भी चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं। जो स्कॉर्पियन है, सही चल रहा है ना सब, जो स्कॉर्पियन है, बिच्छू है, उसको भी आप लोग इसमें रखोगे ना। तो सबसे बड़ा वर्ग कौन सा होता है दोस्तों, कीट वर्ग। इसमें बहुत सारे एनिमल्स पाए जाते हैं, सबसे बड़ा वर्ग ध्यान रखो कीट वर्ग। अगर आप लोगों से पूछा जाए सबसे बड़ा फाइलम, सबसे बड़ा संघ कौन सा होगा, तो क्या होगा, तो सबसे बड़ा संघ है आपका ऑर्थ्रोपोडा। और इसी की जो क्लास है ना इंसेक्ट, इसमें भी बहुत सारे एनिमल्स आते हैं। तो सबसे बड़ा क्लास यानी वर्ग तो हो जाएगा कीट वर्ग, और सबसे बड़ा अगर संघ आप लोगों से पूछे तो आप लोग क्या बोलेंगे, ऑर्थ्रोपोडा। चलिए आंसर बताइए इसका, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। क्वेश्चन में आप लोगों से बोला जा रहा है सैलामेंडर डैश वर्ग के हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि किसी भी फाइलम को आगे आप लोग अलग-अलग क्लास अलग-अलग वर्ग में विभाजित करते हो। जैसे अगर हम लोग बात करें कॉर्डेटा संघ में किस एनिमल्स को रखते हो जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, तो इसको भी दोस्तों पांच आप लोग अलग-अलग वर्ग में रखते हो। जैसे पाइसेज मत्स्य वर्ग, रेप्टाइल सरीसृप, रेप्टाइल किसको बोलते हैं जो रैंग रैंग के चलते हैं, छिपकली इसमें आ जाएगा, कॉकरोच इसमें आ जाएगा, आई एम सॉरी छिपकली इसमें आ जाएगा, है ना, ये गिरगिट इसमें आ जाएगा, और बताओ कछुआ इसमें आ जाएगा, मगरमच्छ इसमें आ जाएगा, घड़ियाल इसमें आ जाएगा। मैमल्स स्तनधारी किसको बोलते हो? जो अपने बच्चों को दूध पिला सके, जिनकी बॉडी पे हेयर्स पाए जाते हैं। एक हो जाएगा आप लोगों का पक्षी वर्ग, एक हो जाएगा एम्फीबियन उभयचर। उभयचर आप लोग इसको बोलोगे जो आप लोगों के पानी पे भी रह सके और किसमें रह सके, जल्दी से मुझे बताइए, लैंड पे भी रह सके। अब देखिए सैलामेंडर की जब आप लोग फोटो देखोगे ना तो दिखने में ये किसकी तरह लगेगा, लिजार्ड, छिपकली की जैसे लगेगा। तो आप लोग बोलेंगे कि नहीं मैं तो इसको रेप्टाइल में रखूंगा, बट एक्चुअली में ये पानी में भी रह सकता है, लैंड पे भी रह सकता है, इसलिए इसकी क्लास क्या है, एम्फीबियन है, उभयचर है। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए इसका आंसर आप लोग बताएंगे, बताइए दोस्तों। biology अपनी कल या परसों में खत्म हो जाएगी, परसों खत्म हो जाएगी, ठीक है। दो चैप्टर आपके बचे हैं, एक तो जेनेटिक्स और एक आप लोगों का प्लांट किंगडम और बाकी के जो किंगडम है। animal kingdom को मैंने इसलिए अलग रखा क्योंकि ये बहुत बड़ा आप लोगों का एक अलग से चैप्टर है। बाकी के जो किंगडम होंगे उसको हम लोग कल कवर कर लेंगे, परसों हम लोग कर लेंगे जेनेटिक्स, फिर अपनी स्टार्ट हो जाएगी केमिस्ट्री या फिजिक्स, है ना, फिजिक्स कर लेंगे, ठीक है। चलिए सही जोड़ी का चयन आप लोगों को करना है। यहां पर क्या बोला जा रहा है, सिल्वर फिश को मैं कहां पर रखूंगा, ऑर्थोपोडा संघ में रखूंगा। ऑप्शन नंबर सी में बोल रहा है कटल फिश को मैं कौन से फाइलम में रखूंगा, इकाइनोडर्मेटा फाइलम में रखूंगा। ऑप्शन नंबर डी बोल रहा है कि स्टार फिश को मैं कौन से फाइलम में रखूंगा, मोलस्का फाइलम में रखूंगा। ऑप्शन नंबर बी बोल रहा है कि जो जेली फिश होगी उसको मैं कौन सी क्लास में, वर्ग में रखूंगा, पाइसेज क्लास। बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब यार आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि सर अभी आपने एक संघ के बारे में बताया था जिसका नाम था कॉर्डेटा संघ, बताया था ना। इस कॉर्डेटा संघ को आप लोग अलग-अलग क्लास यानी अलग-अलग वर्गों में विभाजित कर रहे थे। उसमें से एक क्लास थी जिसका नाम था पाइसेज क्लास, हिंदी में आप लोग इसको मत्स्य वर्ग भी बोल सकते हो, ये बात सही है ना। तो आपके अकॉर्डिंग तो जितनी भी फिश होगी, जितनी भी फिश होगी, जितनी भी फिश होगी वो कॉर्डेटा संघ के अंदर आनी चाहिए थी, बिल्कुल सही बात है। लेकिन दोस्तों कुछ एनिमल्स होते हैं जो दिखते फिश की तरह हैं बट एक्चुअल में फिश नहीं होते। जैसे अगर मैं आप लोगों से बात करूं सिल्वर फिश, इसके नाम के आगे फिश लग रही है बट एक्चुअल में फिश नहीं है, क्योंकि अगर यह फिश होती तो मैं इसको कौन से संघ में रखता, अगर ये मछली होती तो इसको कॉर्डेटा संघ में रखता, बट एक्चुअल में सिल्वर फिश एक इंसेक्ट है, कीट है। उल्टा करके देख लेना, इसमें तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं, जुड़े हुए रहते हैं, तो इसको कीट बोलेंगे। और जितने भी कीट होते हैं वो कौन से संघ के अंदर आते हैं, ऑर्थ्रोपोडा। तो यार ये बिल्कुल आप लोगों का करेक्टली मैच है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दोस्तों कटल फिश। कटल फिश की बात करें तो ये भी आपका एक एनिमल है और ये आपकी एक फॉल्स फिश है। देखिए ऐसी फिश जो दिखने में मछली की तरह होती है बट एक्चुअल में फिश नहीं होती, तो उनको आप लोग बोलते हैं फॉल्स फिश। और ऐसी फिश जो रियल में मछली होती है उसको आप लोग कॉर्डेटा संघ के अंदर रखोगे तो वो आपकी ट्रू फिश होगी। तो ये आप लोगों के दोस्तों स्टार फिश फॉल्स फिश है, ये भी फॉल्स फिश है, ये भी फॉल्स फिश है, ये भी फॉल्स फिश है। इसका मतलब इनमें से कोई भी आप लोगों की कॉर्डेटा संघ के अंदर नहीं आएगी।
तो कॉर्डेटा के अंदर नहीं आएगी तो किसी ना किसी में जाएगी। तो स्टार फिश का जो संघ होता है कौन से फाइलम में रखता हूँ, ये इकाइनोडर्मेटा फाइलम का सदस्य है, ना कि मोलस्का का। कटल फिश जो होती है वो मोलस्का के अंदर आती है। जेली फिश की अगर हम लोग बात करें तो वो सिलेंट्रेटा फाइलम के अंदर आती है, जबकि ऑप्शन नंबर बी में बोल रहा है पाइसेज। तो पाइसेज में तब होता है जब कॉर्डेटा संघ के अंदर आती है। देखो समझिए मेरी बात को, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, प्लीज समझो, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होगा क्योंकि चैप्टर है टफ, लेकिन आप लोग समझोगे कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैं हूं ना समझाने के लिए। देखो दोस्तों जेली फिश क्या है, एक एनिमल है। अगर एनिमल है तो इसको किसी ना किसी संघ में तो रखोगे। तो दोस्तों इसकी जो विशेषताओं के आधार पर हम लोग इसको कौन से फंग में, संघ में रखते हैं, नाइडेरिया। ये नाइडेरिया संघ कौन सा होता है, सिलेंट्रेटा संघ का ही दूसरा नाम नाइडेरिया होता है। चलिए ठीक है सर। दोस्तों बात करें silver fish, silver fish actually में क्या है, एक इंसेक्ट है, क्योंकि इसके पैर जुड़े हुए होते हैं, तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं, तो इसको कौन से संघ में रखोगे, ऑर्थोपोडा में रखोगे। स्टार फिश की बात करें तो इसको कौन से संघ में रख रहे हो, इकाइनोडर्मेटा, जबकि सबके आगे फिश लग रहा है। तो अगर फिश लग रहा है तो इसको कॉर्डेटा फाइलम में होना चाहिए था, बट ये एक्चुअल में फिश नहीं है, दिखने में फिश की तरह होती है, ठीक है, बट ये एक्चुअल में फिश नहीं है, क्योंकि एक्चुअल में फिश होती है तो हम लोग इसको कॉर्डेटा संघ में रखते हैं। सेम चीज कटल फिश की बात करें तो ये भी एक एक्चुअल में फिश नहीं है, अगर फिश होती तो मैं कॉर्डेटा संघ में रखता। चलो सर कॉर्डेटा संघ में नहीं है तो कौन से संघ का सदस्य है, मोलस्का का, ठीक है। तो ये आप लोगों को ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इसका आंसर आप लोग बताएंगे, जल्दी से बताइए, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ। सर पीडीएफ कहां मिलेगी? दोस्तों पीडीएफ आप लोगों को ऐप पे मिलेगी, क्लास के बाद में आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए बताइए, त्रिज्या सममिति डैश में पाई जाती है। तो जैसा कि अभी मैंने आपको बताया जितने भी एनिमल्स होते हैं इसको आप लोग अलग-अलग फाइलम यानी अलग-अलग संघ में रखते हो, और हर एनिमल्स यानी हर फाइलम मतलब हर फाइलम यानी हर संघ के एनिमल्स की विशेषता अलग-अलग होती है, ठीक है। तो कौन से फाइलम के एनिमल्स में सिमेट्री पाई जाती है, सममिति पाई जाती है, रेडियल सिमेट्री। अब ये सिमेट्री होता क्या है पहले आप लोग समझिए। देखो मैंने आप लोगों को दो ऑप्शन दिए, एक ये वाला एक ये वाला, आप मुझे खुद बताइए किसमें सिमेट्री पाई जाएगी। तो यहां पर अगर आप लोग ध्यान से देखोगे यहां पर क्या हो रहा है, अगर मैं एक लाइन खींचूं तो जैसा राइट में वैसा लेफ्ट में, तो आप लोग बोलेंगे कि जी सर इसमें सिमेट्री पाई जा रही है। जबकि अगर यहाँ पर आप लोग देखोगे एक लाइन खींचने पर जैसा राइट में वैसा लेफ्ट में नहीं है, तो आप लोग बोलेंगे सर ये अस इसमें सिमेट्री नहीं पाई जा रही है, असिमेट्रिक है। क्लियर है, ठीक है। अब दोस्तों सिमेट्री भी अलग-अलग प्रकार की होती है। जैसे आप लोग यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तो कोई सिमेट्री है ही नहीं, क्योंकि एक लाइन ऐसे खींचोगे तो जैसा राइट में है वैसा लेफ्ट में, ऐसा है क्या? नहीं। एक लाइन ऐसे खींच दो जैसा ऊपर है वैसा नीचे है क्या? नहीं। एक लाइन ऐसे खींच दो जैसे इधर है वैसे इधर है क्या? नहीं। तो सर यहाँ पर तो सिमेट्री नहीं पाई जा रही। अब बात करते हैं दोस्तों इस मच्छर की। अगर यहाँ पर मच्छर पे एक लाइन खींच दोगे तो जैसा राइट में वैसा लेफ्ट में है क्या? बिल्कुल सर यहाँ पर सिमेट्री पाई जा रही है। हमारी बॉडी में भी सिमेट्री पाई जा रही है, एक लाइन खींच दोगे तो जैसा लेफ्ट में वैसा राइट में, जैसे लेफ्ट में एक, एक हाथ, राइट में भी एक हाथ, लेफ्ट में एक पैर, राइट में भी एक पैर, लेफ्ट में एक कान, राइट में भी एक कान, ठीक है।
दोस्तों यहां पर बात करिए स्टारफिश की। देखो मैंने क्या करा, यहां पर एक लाइन खींची तो जैसा राइट में वैसे लेफ्ट में, ठीक है। सर मैंने एक लाइन यहां पर खींची तो जैसा राइट में वैसा लेफ्ट में, मैंने एक लाइन ऐसे खींची तो जैसा ऊपर वैसा नीचे। तो यहां पर एक से अधिक लाइन के अबाउट सिमेट्री मिल रही है, तो ऐसी सिमेट्री को आप लोग बोलते हैं रेडियल सिमेट्री यानी त्रिज्य सममिति। अब आपके मन में फिर क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना, कि सर कौन से फाइलम के एनिमल्स होते हैं जिनमें रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। दोस्तों दो फाइलम ऐसे हैं, इसको याद करने के ट्रिक याद रख लो, सीईआर यानी सीलेंट्रेटा फाइलम और इकाइनोडर्मेटा फाइलम के जो एनिमल्स होते हैं उनमें रेडियल सिमेट्री आप लोगों को मिलेगी, ठीक है। तो सीलेंट्रेटा और इकाइनोडर्मेटा, करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। समझ गए बात को? चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कटल फिश कौन से संघ से संबंधित है। अभी अभी मैंने आपको बताया था कटल फिश एक फॉल्स फिश है। अगर रियल में ये फिश होती, ट्रू फिश होती, तो मैं इसको कौन से संघ में रखता? कॉर्डेटा संघ में रखता, और कॉर्डेटा संघ के भी कौन से वर्ग में? पाइसेज में रखता। बट कटल फिश एक फॉल्स फिश है, तो फॉल्स फिश है तो कॉर्डेटा संघ में तो नहीं आएगी, किसी और में आएगी। और अभी अभी मैंने बताया था कटल फिश आप लोगों के कौन से संघ में आती है? मोलस्का संघ में आती है। देखो ये कटल फिश ऐसी दिखती है, है ना, दिखने में मछली जैसी लग रही है ना, बट एक्चुअल में मछली नहीं है। चलिए इसका आंसर आप लोग बताएंगे, बताइए दोस्तों, मादा मच्छर खून क्यों चूसती है? तो आप लोगों को पता है, जैसे आप लोगों को मलेरिया जो बीमारी होती है वो किसकी वजह से होती है? मादा एनाफिलीज मच्छर की वजह से होती है। क्यों? क्योंकि वो आपका खून चूसने आई तो उसकी बॉडी में जो प्लाज्मोडियम था वो आपकी बॉडी में आ गया, जिसकी वजह से आप लोगों को इन्फेक्शन हो गया। बट क्वेश्चन ये आता है कि मादा मच्छर ही खून क्यों चूस रही है, जो नर मच्छर है वो क्यों नहीं चूस रहे, वो फल का रस क्यों पी लेते हैं, है ना। मादा मच्छर खून क्यों चूसती है? क्योंकि देखिए जो फीमेल होती है इनको एग बनाने पड़ते हैं, जो मादा मच्छर होते हैं इनको एग बनाने पड़ते हैं, और एग बनाने के लिए जो रिक्वायरमेंट होती है वो होती है प्रोटीन की। तो हमारे ब्लड में जो प्रोटीन होते हैं वो उसका कंजम्पशन करते हैं ना, हमारे ब्लड को चूसते हैं जिससे हमारे ब्लड में जो प्रोटीन है उनको मिले और वो एग डेवलप कर पाए, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, ये तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, इसके बारे में बहुत डिटेल में अध्ययन हम लोगों ने भी करा है कि ऐसे कौन से फाइलम यानी कौन से संघ के जंतु हैं जिनके पैर जुड़े हुए होते हैं। तो सिंपल सी बात है, ऑर्थोपोडा संघ के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से कौन अंडा देने वाला स्तनधारी है? ऐसा कौन सा मैमल है जो एग देगा, है ना, अंडा देगा, बताइए।
चलिए दोस्तों जल्दी से बताइए। देखो समझो मेरी बात को, आप लोगों को पता है कॉर्डेटा फाइलम यानी कॉर्डेटा संघ में आप लोग कौन से जंतु को रखोगे? ऐसे जंतु को रखेंगे सर जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, ठीक है। अब जो कॉर्डेटा संघ जो होता है ना, इसको आप लोग आगे पांच वर्गों में विभाजित करते हैं। ये बात तो आप लोगों को सभी को पता है। ये पांच वर्ग कौन कौन से हैं? सबसे पहला वर्ग है पाइसेज क्लास, जिसे आप लोग हिंदी में मत्स्य वर्ग बोल सकते हो। बेसिकली सारी जो मछलियां होती है वो इसके अंदर आएगी। एक होती है रेप्टाइल क्लास, जिसे आप लोग हिंदी में सरीसृप वर्ग बोलते हो। सरीसृप वर्ग में कौन से आप लोग जंतु को रखोगे? जो रेंग रेंग के चलते हैं। इसके बाद में एम्फीबियन, उभयचर। उभयचर में कौन से आप लोग एनिमल्स को रखोगे? जो पानी पे और लैंड पे दोनों जगह रह ले, जैसे फ्रॉग हो जाएगा, मेंढक हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं मैमल्स, स्तनधारी। दोस्तों स्तनधारी में कौन से एनिमल्स को रखोगे? ऐसे एनिमल्स जिनकी बॉडी पे थोड़े हेयर्स पाए जाते हो, जो अपने बच्चों को दूध पिला सके, तो बेसिकली ह्यूमंस भी इसके अंदर ही आते हैं। नेक्स्ट है आप लोगों का एविज क्लास, जिसको आप लोग बर्ड्स भी बोल सकते हो। सारी की सारी बर्ड्स, सारे के सारे पक्षी होते हैं ना, वो इसी वाले क्लास में आते हैं। अब देखिए ध्यान रखेंगे दोस्तों, जो मैमल्स होते हैं ना, प्लीज ध्यान से समझिए, मैमल्स है ना, कुछ देखो मैक्सिमम जितने भी मैमल्स होते हैं ना वो सीधे बच्चे को जन्म देते हैं। जैसे पक्षी की बात करें तो वो पहले अंडा देता है, उस अंडे से क्या निकलते हैं, बच्चे निकलते हैं। लेकिन जितने भी मैमल्स होते हैं वो बच्चे को जन्म देते हैं। लेकिन दो मैमल्स ऐसे हैं जो अंडे देते हैं और फिर उस अंडे से क्या आते हैं, बच्चे आते हैं। तो इसी आधार पर आप लोग जो मैमल्स होते हैं इनको हम लोग तीन पार्ट में बांट देते हैं। एक तो प्रोटोथेरिया, प्रोटोथेरिया ऐसे मैमल्स को बोल देंगे जो अंडे दे। केवल दो मैमल ऐसे हैं, कौन कौन से, एक तो आप लोग का हो जाएगा एकिडना और एक आपका हो जाएगा प्लेटिपस, ये दोनों अंडे देते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों मेटाथीरिया। मेटाथीरिया कौन से मैमल्स को बोलते हैं जो बच्चे तो देते हैं लेकिन ज़्यादा डेवलप बच्चे नहीं होते, जैसे कंगारू का एग्जांपल हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यूथेरिया। यूथेरिया ऐसे मैमल्स को बोलेंगे जो वेल डेवलप्ड बच्चों को जन्म देते हैं, और जितने भी मैमल्स होते हैं सारे विकसित बच्चों को जन्म देते हैं, जैसे ह्यूमंस हो गए, कैट हो गई, डॉग हो गई, तो इनके जो बच्चे होते हैं बिल्कुल बढ़िया होते हैं ना, बिल्कुल हंसते फिरते हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, वेल को आप लोग कौन से वर्ग में रखोगे? आप लोगों को लगेगा यार इसको पाइसेस क्लास में रखूं, मत्स्य वर्ग में रखूं, लेकिन एक्चुअल में वेल को हम लोग रखते हैं मैमल यानी स्तनधारी वर्ग में। क्यों, आइए मैं आपको समझाता हूं। देखो पाइसेज क्लास के अंदर जो भी एनिमल्स आते हैं उनकी विशेषता क्या होती है, वो पानी में रहते हैं, चलिए ठीक है। दूसरी विशेषता क्या होती है, इनके हृदय में दो चैम्बर पाए जाते हैं। तीसरी विशेषता क्या होती है, कोल्ड ब्लडेड होते हैं, यानी ठंडे खून वाले। ठंडे खून वाले का मतलब है जिनकी बॉडी का टेम्परेचर बाहर के अकॉर्डिंग चेंज हो जाए। बाहर ठंड है तो इनकी बॉडी का टेम्परेचर कम, बाहर गर्मी है तो इनकी बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा। जबकि मैमल जो होते हैं ना, इनके हृदय में पाए जाते हैं चार चैम्बर।
ये होते हैं वार्म ब्लडेड। वार्म ब्लडेड का मतलब क्या है, इनकी बॉडी का टेम्परेचर बाहर के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होता है। जैसे आप अगर कश्मीर जाओगे तब भी आपकी बॉडी का टेम्परेचर 37 ही रहेगा, जैसलमेर जाओगे तब भी 37 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा। तो आप मेरी बात समझिए, जो वेल होता है ना, इसके हृदय में चार चैम्बर पाए जाते हैं, ये वार्म ब्लडेड होती है। तो इसको मैं इसमें रखना चाहिए, इसमें रखना चाहिए सर, इसमें रखना चाहिए, क्योंकि इसमें सारी विशेषता मैमल वाली पाई जा रही है। दोस्तों बात करें डॉल्फिन, डॉल्फिन भी मैमल है क्योंकि इसमें भी, ये भी वार्म ब्लडेड होती है और इसके हृदय में भी चार चैम्बर होते हैं। चलिए इसका आंसर बताएंगे। मगरमच्छ में डैश हृदय कक्ष होते हैं, डैश कक्ष हृदय होते हैं, ऐसे करो, इसको उल्टा लिख दिया, ठीक है, बताइए। तो आप लोग एक चीज ध्यान रखिएगा, अभी जैसे मैंने बताया कॉर्डेटा संघ के अंदर पांच वर्ग पाए जाते हैं। कौन कौन से पांच वर्ग होते हैं वो? एक तो पाइसेज क्लास जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं, और ये इधर लिख देता हूँ ना मैं यार, अच्छा साइड नहीं लगा कोई बात नहीं। पाइसेज क्लास जिसे हिंदी में आप लोग मत्स्य वर्ग बोलते हैं, एक रेप्टाइल क्लास जिसे आप लोग हिंदी में सरीसृप वर्ग बोलते हैं, एक एम्फीबियन क्लास जिसे आप लोग हिंदी में उभयचर वर्ग बोलते हैं, एक आपकी मैमल्स क्लास जिसे आप लोग हिंदी में स्तनधारी वर्ग बोलते हैं, और एक एवेज क्लास जिसे आप लोग हिंदी में पक्षी वर्ग बोलते हैं। दोस्तों आप लोग एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जितने भी आप लोगों की पाइसेज क्लास के अंदर या मतलब जितने भी मछली होती है ना, इनके हृदय में दो चैम्बर होते हैं। जितने भी रेप्टाइल्स होते हैं इनके हृदय में तीन चैम्बर होते हैं, जितने भी एम्फीबियंस होते हैं इनके हृदय में तीन चैम्बर होते हैं, जितने भी मैमल्स होते हैं इनके हृदय में चार चैम्बर होते हैं, और जितने भी पक्षी होते हैं इनके हृदय में चार चैम्बर होते हैं। तो बात करें मगरमच्छ तो एक रेप्टाइल है, तो आप लोग बोलोगे रेप्टाइल के हृदय में तीन चैम्बर होते हैं। अरे यार इसके ऑप्शन ही गलत लिख रखे हैं, आई एम रियली सॉरी। इसको ऑप्शन कर लो तीन, इसको कर लो चार, इसको कर लो दो, इसको कर लो पाँच, ठीक है। अब बताइए, I am sorry options गलत लगे होते, मेरे ध्यान नहीं था। तो आप लोग सोचेंगे कि सर मगरमच्छ जो होता है इसके, ये तो रेप्टाइल है और रेप्टाइल के हृदय में तीन आते हैं, तो आप लोग टिक कर दोगे तीन पे, ऐसे एग्जामिनर कर देगा ऐसे, क्योंकि दोस्तों दो एक्सेप्शन है, ध्यान रखेंगे। जो घड़ियाल होता है ना, घड़ियाल, एलिगेटर, घड़ियाल एवं मगरमच्छ दोनों रेप्टाइल होने के बावजूद इनके हृदय में कितने चैम्बर हैं, चार हैं, है ना। तो बस ये दो एक्सेप्शन याद रखिएगा, दो रेप्टाइल ऐसे हैं जिनके हृदय में चार हैं, बाकी सब में तीन पाए जाते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बताइए एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, बताइए। बहुत बढ़िया दोस्तों, प्रवाल भित्ति का निर्माण किसके द्वारा होता है? देखिए दोस्तों कोरल रीफ किसे बोलते हैं आप लोग, मूंग की चट्टान जिसको बोलते हैं, है ना। अंडर वाटर आप लोगों को पता है कुछ ऐसा बन जाता है ना, हार्ड सी सरफेस, उसको आप लोग कोरल रीफ्स बोलते हो।
एक्चुअली में कोरल रीफ्स बनती कैसी है, समुद्र के अंदर कुछ एनिमल्स पाए जाते हैं जिनके द्वारा क्या सिक्रेट होता है, कैल्शियम कार्बोनेट। तो ये कैल्शियम कार्बोनेट जब बहुत ज़्यादा जमा हो जाएगा तो वही आपकी चट्टान बन जाएगी। तो कैल्शियम कार्बोनेट कौन से एनिमल्स के द्वारा आप लोगों का सीक्रेट होता है, तो मैंने आप लोगों को बताया था जितने भी एनिमल्स होते हैं उसको अलग अलग संघ में रखते हो। तो एक संघ है जिसका नाम है सिलेंट्रेटा, जिसको नाइडेरिया के नाम से भी जानते हो। और सिलेंट्रेटा संघ के अंदर जो एलिमेंट्स एनिमल्स आते हैं उसको बोलते हो सिलेंट्रेट्स। तो बेसिकली सिलेंट्रेट से जो कैल्शियम कार्बोनेट निकलता है ना वही जम जम के कोरल रीफ्स बना देता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बताइए, आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन एक ठंडे खून वाला जानवर है। दोस्तों ठंडे खून वाला आप लोग किसे बोलते हो, जिनके बॉडी का टेम्परेचर बाहर के अकॉर्डिंग चेंज हो जाए। बाहर अगर गर्मी है तो बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाए, बाहर ठंडा है तो बॉडी का टेम्परेचर कम हो जाए। तो हम तो नहीं है यार, ये तो पक्का है क्योंकि हमारी बॉडी का टेम्परेचर तो फिक्स रहता है। फिर किसका कौन होता है आप लोगों का वार्म ब्लडेड? देखो समझो मेरी, देखो समझो मेरी बात को, आपको पता है टोटल पांच क्लास होती है कॉर्डेटा संघ के अंदर। एक तो पाइसेज क्लास, बहुत बार बता दिया, रेप्टाइल, एम्फीबियन, मैमल और एविस। तो दोस्तों ये जो तीन क्लास वाले यानी तीन वर्ग वाले जो एनिमल्स होते हैं ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं, जबकि ये दो आप लोगों की क्लास यानी दो वर्ग वाले जो एनिमल्स होते हैं ये वार्म ब्लडेड होते हैं। तो कौन एक ठंडे खून वाला है? कैट जो है ना ये तो एक मैमल्स है। ऑस्ट्रिच की बात करें तो दोस्तों ये तो पक्षी है, ये तो एविस वर्ग क्लास में आएगा। पेंगुइन भी एक मैमल है, लिजार्ड छिपकली है, रेप्टाइल, और अगर ये रेप्टाइल है तो ये कोल्ड ब्लडेड होगी। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए इसका आंसर बताइए दोस्तों। तो देखो एक ही क्वेश्चन में कितनी सारी चीजें आप लोगों को सीखने को मिल रही है। तो इस सीरीज का नाम मतलब एक ऐसे नहीं रखा एक क्लास एक चैप्टर खत्म कि भाई किसी क्लास के पांच चैप्टर करा दी। हर एक क्वेश्चन मैंने इस प्रकार से डिजाइन किया कि आपका कुछ भी नहीं छूटे, मैक्सिमम सारी चीजें कवर हो जाए एक में। तो उस चक्कर से हटो, टॉप 200 क्वेश्चन, टॉप 400 क्वेश्चन, कुछ सिलेक्शन होने वाला नहीं है, अटक के रह जाओगे। ध्यान रखो, एक बार ढंग से पढ़ो, कॉन्सेप्ट क्लियर करो। जैसे मेरा थ्योरी का कोर्स है, बहुत से बच्चे बोलते हैं सर लास्ट समय थ्योरी क्या पढ़ूं मैं, फिर सिलेक्शन में मतलब लास्ट समय। अरे थ्योरी पढ़ोगे तो क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी ना, ये पढ़ रहे हो तो सारे आपके आराम से बनते जाएंगे। थ्योरी से ही तो आप लोगों को सारी चीजें क्लियर होगी कि यार कौन कौन सी चीजें टोटल। तो आप लोगों के लिए मात्र और मात्र 699 में मैं कोर्स लेकर आया हूँ। 699 प्राइस इसलिए है क्योंकि कौन आप पीडीएफ देखोगे ना, पीडीएफ आप बोलोगे कि सर पीडीएफ के मैं हज़ार रुपये दे दूँ, इतनी शानदार इतनी प्यारी पीडीएफ बनी हुई है। तो पीडीएफ वगैरह आप लोगों को मिल रही है ऐप के अंदर, सारे आप लोगों को वीडियो मिल रहे हैं फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, biology पूरी डिटेल में। आप जुड़ के तो देखो कब तक ऐसे अटके रहोगे कि सर ज्वाइन करूँ या नहीं करूँ। बच्चों के फ़ोन आते हैं, हमारी कॉलिंग टीम बोलती है, बोले सर मैक्सिमम के ये आते हैं, बोले सर मुझे करना चाहिए क्या? तो बस सोच में पड़े रह जाओगे करूं या नहीं करूं। अरे करो और सिलेबस कंप्लीट करो, देखो क्या कॉन्फिडेंस आता है।
ठीक है। तो उन चीजों से बचो। टॉप 200 क्वेश्चन, 500 क्वेश्चन, 700 क्वेश्चन मैं भी करा सकता हूं रोज, बट पहले biology खत्म हो, फिर केमिस्ट्री खत्म हो, फिर फिजिक्स खत्म हो, एक क्लास एक चैप्टर खत्म, मैं भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन लेके आऊँ, मेरे को भी मजा आता है रोज रोज नया मसाला डालने में। बट रियलिटी ये है कि जब तक आप लोग एक चीज को कंप्लीट नहीं करोगे दूसरी चीज पे क्यों जा रहे हो यार। तो अगर ये एक, एक बार आदत बना ली ना कि कोई चीज को बिना कंप्लीट करे दूसरी पे चलने की, तो हमेशा जिंदगी भर ये रहेगा। फिर वो दूसरी सीरीज स्टार्ट होगी, वो भी 4 दिन ज्वाइन करोगे, बोले नहीं सर अब कुछ नया स्टार्ट करो, नहीं सर अब कुछ नया स्टार्ट करो, ये तो जिंदगी में कभी सिलेक्शन नहीं होगा। तो एक चीज करो फॉलो, ठीक है। कॉलम 1 में आप लोगों को कुछ आइटम्स दिए हुए हैं, कॉलम 2 में आपको कुछ आइटम्स दिए हुए हैं, आप लोगों को इन दोनों को मिलाना है, किसको कहां पर रखोगे। देखो ध्यान से समझते हैं, कॉलम 1 में जो आइटम्स दिए हुए हैं वो है क्या। पोरीफेरा सर एक संघ का नाम है, ठीक है। सीलेंट्रेटा जिसे आप लोग नाइडेरिया बोलते हो ये एक संघ का नाम है। प्लेटी हेलमिन्थेसिस ये एक संघ का नाम है। एनिलिडा ये एक संघ का नाम है। राइट में आप लोगों को जो भी दिया हुआ है वो क्या है, एनिमल्स के नाम है। तो आप लोगों को बेसिकली देखना है कौन से एनिमल्स को कौन से इसमें रखेंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं बात करता हूं लीवर फ्लूक की, इस एनिमल की बात करता हूं। आइए मैं आपको दिखाता हूं। देखो लीवर फ्लूक को अगर आप लोग ध्यान से देखोगे इस एनिमल को, तो इसका कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है, बिल्कुल प्लेट की जैसे फ्लैट होता है ये। तो ऐसे आप लोगों के एनिमल्स जिनका स्ट्रक्चर बिल्कुल प्लेट की जैसे फ्लैट होता है उसको आप लोग कौन से फाइलम में रखते हो, प्लेटी हेलमिन्थेसिस में रखते हो। तो कुल मिला के लीवर फ्लूक को मैं रख दूंगा, अ, 2 वाले को कनेक्ट कर देता हूं आर से, ठीक है, या मैं बोल सकता हूं आर को कनेक्ट कर देता हूं 2 से। तो आर को पहले 2 से कनेक्ट करो, इसने आर को 1 से कनेक्ट कर रखा है, ये ऑप्शन हो नहीं सकता। इसने आर को 3 से कनेक्ट कर रखा है, ये ऑप्शन हो नहीं सकता। इसने आर को 3 से कनेक्ट कर रखा है, ये ऑप्शन हो नहीं सकता। लो अपना तो ऐसे ही आंसर आ गया। फिर भी हम लोग थोड़ा सा और दिमाग लगाते हैं। क्लियर है क्या? देखो नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों नेरिस। नेरिस को अगर आप लोग देखोगे तो क्या इसकी बॉडी आप लोगों को सेगमेंटेड लग रही है, खंडित ऐसे सेगमेंटेड लग रही है क्या? तो ऐसे एनिमल जिनकी बॉडी सेगमेंटेड होती है, खंडित होती है, उसको आप लोग कौन से संघ में रखते हो, एनिलिडा में रखते हो। तो एनिलिडा संघ में किसको रखोगे आप लोग, नेरिस को रखोगे। तो एस आप लोगों का 3 से कनेक्ट हो जाएगा, एस आप लोगों का 3 से कनेक्ट हो रहा है, ठीक है सर, बहुत ज्यादा चांसेस बढ़ गए कि बी ही आप लोगों का करेक्ट आंसर है। अब हम लोग बात करते हैं स्पॉन्जिला। दोस्तों स्पॉन्जिला एक ऐसा एनिमल है जिसकी बॉडी पे पोर्स पाए जाते हैं, छेद पाए जाते हैं। तो जिनकी बॉडी पे पोर्स छेद पाए जाते हैं उसको कौन से संघ में रखते हो, पॉरीफेरा में रखते हो। आ, तो स्पॉन्जिला को आप लोग किस में रखोगे, पॉरीफेरा में। तो पी आप लोगों का 1 से कनेक्ट हो जाएगा। और बताओ, और बच रहा है एक एडम्सिया। देखो दोस्तों बात करते हैं एडम्सिया, ये जो आप लोगों का एनिमल है ना, तो ये क्या होता है, ये भी सिक्रेट करते हैं कैल्शियम कार्बोनेट को। तो कुल मिला के ये आप लोग कौन से संघ में रखोगे, सिलेंट्रेटा, जिसे आप लोग क्या बोलते हो, नाइडेरिया के नाम से भी जानते हो। तो कुल मिला के आप लोगों का करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आंसर आप लोग बताएंगे। सेम क्वेश्चन दिया हुआ है, देखो एक क्वेश्चन में कितने आठ आठ क्वेश्चन बन रहे हैं आप लोगों के, बताओ।
चलिए बताइए आप लोगों को क्या बोला जा रहा है, निम्न कॉलम का मिलान करना है। आप लोगों को दो कॉलम दिए हुए हैं, ठीक है। चलो देखते हैं एक कॉलम में क्या दिया हुआ है, एक कॉलम में क्या दिया हुआ है। मुझे भी नहीं पता पड़ रहा क्या दिया हुआ है, चलो मैं आपको बताता हूँ। पहले आप बताओ क्या दिया हुआ है एक कॉलम में, दूसरे में क्या दिया हुआ है। देखो समझो मेरी बात को दोस्तों, लेफ्ट में जो आप लोगों को दिया हुआ है ना वो एनिमल के नाम है, जैसे एस्केरिस एक एनिमल है, वुशेरिया एक एनिमल है, टेपवर्म एक एनिमल है, और इन्हीं एनिमल के कुछ कॉमन नेम होते हैं, कुछ दूसरे नाम से भी जाने जाते हैं, तो आप लोगों को बिल्कुल यहाँ पर दिया हुआ है। चलो देखिए एक एक को करके। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों एस्केरिस पे। दोस्तों इस एस्केरिस का पूरा नाम है एस्केरिस लुम्बिकोइड, ठीक है। अगर आप लोग इसको ध्यान से देखोगे, चलो पहले इसको कर लेते हैं, कौन सा दिया हुआ, वुशेरिया, ठीक है। वुशेरिया अगर आप लोग इसको ध्यान से देखोगे तो मतलब इसका पूरा नाम जो होता है वुशेरिया बैनक्रॉफ्टी होता है, और इसी की वजह से आप लोगों को हाथी पांव रोग होता है। अगर हम लोग बात करें, ठीक है, देखो प्लीज एक बार मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझिए। वुशेरिया बैनक्रॉफ्टी के जब स्ट्रक्चर देखोगे ना, ये देखो ये, तो ये जो आप लोगों के एक आ, ऐसे राउंड शेप में होते हैं, तो इसीलिए हम लोग इसको राउंड वॉर्म के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है क्या, समझ में आ गई? कोई परेशानी कोई दिक्कत तो आप लोगों का एस्केरिस हो जाएगा, राउंड वॉर्म से कनेक्ट हो जाएगा, पी और टू आप लोगों के कनेक्ट हो जाएंगे, पी टू कनेक्ट हो जाएंगे, ये वाला ऑप्शन नहीं हो सकता। वुशेरिया होगा ना राउंड वॉर्म से, अच्छा क्यू टू से कनेक्ट होगा, I am really sorry, Q two से कनेक्ट होगा, मैं फालतू में कंफ्यूज हो रहा हूँ। क्यू आप लोगों का टू से कनेक्ट होगा, क्यू टू से कनेक्ट होगा, क्यू टू से कनेक्ट होगा। लो एक ही ऑप्शन बचा आप लोगों का। और बताओ, और हम लोग बात करते हैं जैसे टेप वॉर्म आप लोगों को दिया हुआ है, अगर आप लोग इस टेप वॉर्म को हाथ में लगा के देखोगे तो इनका स्ट्रक्चर, बॉडी का स्ट्रक्चर बिल्कुल प्लेट फ्लैट होता है, बिल्कुल प्लेट के जैसा, ठीक है। तो प्लेटी हेलमिन्थेस फाइलम के अंदर आएगा, और प्लेटी हेलमिन्थेस फाइलम के अंदर जो एनिमल्स आते हैं उसको फ्लैट वॉर्म के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इनकी बॉडी बिल्कुल कैसी होती है, फ्लैट होती है। तो टेप वॉर्म को आप लोग किससे कनेक्ट कर दो, फ्लैट वॉर्म से कनेक्ट कर दो, तो एस आप लोगों का थ्री से कनेक्ट हो जाएगा, एस आप लोगों का थ्री से कनेक्ट हो रहा, करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं एस्केरिस। दोस्तों एस्केरिस की अगर हम लोग बात करें तो ये एक एनिमल है, तो इसको जरूर कोई ना कोई फाइलम में रखोगे, तो इसको आप लोग कौन से फाइलम में रखते हो, नेमाटोडा फाइलम में रखते हो। क्लियर है क्या, समझ में आ गई? चलिए बाकी के जो ये दो ध्यान रखो, एक तो टेपवर्म और एक आप लोगों का वुशेरिया, है ना, ये दो चीज इंपॉर्टेंट है, उससे आप लोगों का क्वेश्चन बन गया, तो ये दो चीज आप लोग ध्यान रखो। तो ये आप लोगों का दोस्तों animal kingdom के हर प्रकार के क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करवाए हैं। तो आप लोगों को मैं एक क्लास एक चैप्टर खत्म इसलिए बोलता हूँ क्योंकि हर एक क्वेश्चन मैंने इस प्रकार से डिजाइन करा है कि आप लोगों का हर एक चीज़ कवर हो जाए। जैसे आप लोगों ने देखा होगा मैंने पहला क्वेश्चन कौन सा लेकर आया था, तोते को कौन से जगत में रखोगे, तो उस माध्यम से मैंने आपको वो बताया कि भैया animal kingdom जंतु जगत के अंदर रखते किसको है, समझ रहे हो बात को? उसके बाद में मैंने आप लोगों को किंगडम वाले क्वेश्चन करवाया, उसके बाद में मैंने क्लास वाले, फिर मैं क्लास में क्या क्या डिफरेंस होता है, तो सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को करवाई। आज शाम को चार बजे मैं आपको Down syndrome and Turner syndrome का एक वीडियो दूंगा, जिसमें दोनों बीमारी में आप लोगों को एग्जैक्ट डिफरेंस समझ में आएगा। इस यूट्यूब क्लास की पीडीएफ आप लोग science magnet ऐप पे इस यूट्यूब क्लास वाले सेक्शन में प्राप्त कर लीजिएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, बहुत बेहतरीन बहुत शानदार आप लोगों के लिए डिटेल थ्योरी कोर्स चल रहा है, जिसमें एक साल की वैलिडिटी मात्र मात्र छह सौ निन्यानवे में शानदार कंप्लीट आप लोगों को फिजिक्स केमिस्ट्री biology में आप लोगों को करवा रहा हूं। आप लोग जुड़ के देखो, बिल्कुल मजा आप लोगों को आ जाएगा। क्या करना है, कोर्स वाले सेक्शन में जाना, ये आप लोगों को मिल जाएगा। बाय नाउ कर लो, क्या दिक्कत आ रही है आप लोगों को, समझ गए बात को? सर टेस्ट सीरीज सही कर दे दोस्तों, टेस्ट सीरीज पे काम चल रहा है ना, जिन बच्चों ने टेस्ट सीरीज ले ली है, है ना, तो उनके सारे टेस्ट अभी ऐड होते जाएंगे आजकल में से। इसलिए मैं टेस्ट सीरीज का क्यों नहीं बोल रहा आपको, क्योंकि जिस दिन रेडी होगा उसी दिन प्रमोट करूंगा। जिसने ले लिया है, जिसने टेस्ट सीरीज ले ली है तो वो परेशान ना हो, आपका सही हो जाएगा शाम तक, है ना। आपको सारी सुविधा दे रखी है, सारे कॉलिंग नंबर वगैरह, आप लोगों को कोई भी डरने की किसी प्रकार की नहीं है, हमेशा अपन साथ में ही है, ठीक है। तो कल मैं आप लोगों को करवा दूंगा दोस्तों मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई और प्लांट किंगडम के क्वेश्चन, और फिर हम लोग एक दिन करेंगे जेनेटिक्स के, देन उसके बाद में हम नया सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Thank you so much.